को एक डिजिटली सशक्त समाज के रूप में और डिजिटल इकोनॉमी के रूप में ट्रांसफॉर्म करने की आपकी परिकल्पना और प्रतिबद्धता ने हमें ऐसे महत्वाकांक्षी कार्यक्रम पर काम करने की प्रेरणा दी है।
प्रधानमंत्री ने कहा है कि एक विस्तृत और एकीकरण दृष्टिकोण सामने रखा जा रहा है, क्योंकि आज का बच्चा भी डिजिटल पावर को समझता है। आज मौजूद उद्योग जगत ने साढ़े चार लाख करोड़ निवेश की बात कही और करीब अठारह लाख लोगों को रोजगार मिल सकेगा।
यह कार्यक्रम एक सौ पच्चीस करोड़ नागरिकों को जोड़ने और उन्हें सशक्त करने, शासन में पारदर्शिता और जवाबदेही के अभूतपूर्व स्तर का निर्माण करने और अच्छी शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि, वित्तीय समावेशन के लिए सूचना प्रौद्योगिकी का उपयोग करने के लिए ये आपके सपने का प्रतीक है।
तुम्हारा समाज बदल रहा है, प्रधानमंत्री ने कहा, और आगे की पीढ़ियों के लिए ये कदम उठाना ही है, क्योंकि डिजिटल डिवाइड बड़ी समस्या बन सकता है। उन्होंने कहा कि उनका सपना है कि एक डिजिटल हाईवे जो यूनाइट करेगा नेशंस को, ये प्रधानमंत्री ने आज कहा। तो इस योजना के तहत
महोदय, इस सपने को सच करने के लिए हमें आपके मार्गदर्शन की आवश्यकता पड़ेगी, निरंतर जरूरत पड़ेगी।
तो इस योजना के तहत एक लाख तेरह हजार करोड़ की इस योजना में तहत देश में दो हज़ार उन्नीस तक ढाई लाख गांव में ब्रॉडबैंड, कई लाख स्कूलों और सभी विश्वविद्यालयों में वाईफाई लाना है, wifi hotspots in public places और टूरिस्ट सेंटर्स में चार लाख Internet एक्सेस पॉइंट्स होंगे देश भर में।
Digital India सप्ताह के शुभारंभ के लिए अपना बहुमूल्य समय आपने हमें प्रदान किया, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूं। मैं इस अवसर पर हमारे माननीय संचार एवं I T मंत्री जी को उनके सक्रिय नेतृत्व, उत्साह, कार्यक्रम की परिकल्पना और कार्यान्वयन की और उनके निरंतर प्रयासों और मार्गदर्शन के लिए धन्यवाद देना चाहता हूं।
छोटे शहरों के लोगों को I T sector की नौकरियों के लिए ट्रेन किया जाएगा। लेकिन इस पर अब सवाल भी उठने शुरू हो गए हैं, अखबारों में लेख आए हैं, जो बड़ी बड़ी आवाज़ें हैं वो अपना ब्लॉग लिख रही हैं, तो समझेंगे इस कदम को।
इस अवसर पर माननीय वित्त मंत्री महोदय का भी मैं आभारी हूं, जिन्होंने इस कार्यक्रम में अपना समय देकर हमारा मार्गदर्शन किया है।
तो टी आर ए आई के चेयरमैन राहुल खुल्लर ने लिखकर पूछा है कि जो डिटेल और कंटेंट जो है डेवलपमेंट पर सवाल उन्होंने उठाया।
महोदय, डिजिटल इंडिया सप्ताह के शुभारंभ की सफलता इस कल्पना को पूरा करने की दिशा में आपके मार्गदर्शन और समर्थन की आकांक्षी है।
उनका कहना है कि अगर सरकार कंटेंट पर ध्यान नहीं देगी तो प्राइवेट सेक्टर कंज्यूमर्स को कंटेंट डिलीवर करने में आगे निकल जाएंगे।
इलेक्ट्रॉनिक्स और I T विभाग को डिजिटल इंडिया कार्यक्रम की कल्पना करने और समन्वय करने का दायित्व दिया गया है।
सिर्फ प्लान बताना काफी नहीं है, सरकार को एजुकेशन, मेडिसिन, पब्लिक सर्विसेज की फील्ड में एक्सपर्ट पैनल बनाने की जरूरत है।
इसे सभी सरकारी विभागों द्वारा लागू किया जाएगा। हमारे ऊपर एक बहुत बड़ा दायित्व है और मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को आश्वस्त करना चाहता हूं कि इस विभाग के सभी अफसर इस कार्यक्रम की सफलता के लिए प्रतिबद्ध हैं।
देश की संपूर्ण कंज्यूमर तथा जो सूचना प्रणाली है Internet से जुड़ी है, जिस पर Google, Facebook, Apple, Microsoft, Yahoo, Skype कंपनियों का आधिपत्य है।
मैं भारत सरकार के माननीय मंत्रीगणों का इस अवसर पर उनकी उपस्थिति के लिए हार्दिक आभार प्रकट करता हूं।
तो सुप्रीम कोर्ट के जो साइबर अधिवक्ता हैं विराग गुप्ता, उनके अनुसार इसके द्वारा देश के जो नागरिक की निजी और जो राष्ट्रीय महत्व की सामरिक जानकारियों को अमेरिकी सुरक्षा एजेंसियों से साझा करने का खुलासा हुआ था और पहले भी हुआ था जब कांग्रेस पुरानी सरकार थी और ना ही मौजूदा सरकार ने इस ओर कुछ कठोर कार्रवाई की।
मैं उनका हिस्सा लेने के लिए उन्होंने अपना बहुमूल्य समय निकाला है। मैं आप सभी के बहुमूल्य मार्गदर्शन के लिए धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। मैं कैबिनेट सेक्रेटरी महोदय का Digital India कार्यक्रम को लागू करने में उनके मार्गदर्शन और समर्थन और इस आयोजन के लिए भाग लेने के लिए धन्यवाद देता हूं।
तकनीकी स्वदेशी जो विकास और विदेशी कंपनियों पर नियंत्रण के बगैर डिजिटल विस्तार हानिकारक हो सकता है।
मैं विभिन्न सरकारी विभागों के सचिवों और वरिष्ठ अफसरों का इस अवसर पर उनकी उपस्थिति के लिए आभार व्यक्त करना चाहता हूं।
तो हमारे देश में करीब पच्चीस करोड़ के करीब Internet यूजर्स हैं और एक चौथाई मोबाइल Internet यूजर्स ग्रामीण भारत में बसते हैं।
कार्यक्रम की सफलता के लिए उद्योग की भागीदारी अत्यंत महत्वपूर्ण है। मैं उन उद्योगपतियों का धन्यवाद करता हूं जिन्होंने अपनी उपस्थिति द्वारा इस अवसर की शोभा बढ़ाई है।
Internet की पहुंच हमारे गांव में सिर्फ आठ दशमलव छह प्रतिशत है, जबकि शहरों में सैंतीस दशमलव चार प्रतिशत है।
उद्योगपतियों द्वारा इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में डिजिटल इंडिया की परिकल्पना को प्राप्त करने में ये जो
ब्रॉडबैंड हमारे देश में सिर्फ दो प्रतिशत है और वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट के अनुसार कि किसी भी देश में ब्रॉडबैंड में दस प्रतिशत की अगर बढ़ोतरी होती है तो उसका मतलब जो जी डी पी है वो एक दशमलव तीन आठ प्रतिशत उछाल उसमें आ जाता है। तो समझेंगे इस कदम की जमीनी हकीकत को आज हम बड़ी खबर में। हमारे साथ साइबर एक्सपर्ट यहाँ पर बैठी हुई हैं Karnika Seth. कर्णिका, आप इस नहीं और कर्णिका, आप इस इनिशिएटिव को कैसे देख रहे हैं?
ढांचा बना चुके थे, बिल्कुल ढांचा बनाया हुआ।
देखिए, जो इनिशिएटिव है वो तो एक welcome initiative है, लेकिन आ, हमें इस इस बात की चिंता है कि जो जैसे हम बोल रहे हैं कि पूरे Digital India होगा, पूरे गांव-गांव में कनेक्शन होगा और Internet कनेक्टिविटी दी जाएगी, किस हद तक वो मटेरियलाइज हो पाएगा या मैनिफेस्ट करेगा वो वो हमें देखना है।
वो वो शक क्यों है, क्यों संशय है आपके मन में?
इसलिए क्योंकि अभी भी गांव-गांव में अगर आप दूर-दूर जाएंगे, किसी भी रिमोट एरिया में, आप रिमोट एरिया की क्या बात करें, दिल्ली में ही बहुत से जगह ऐसे हैं जहां सिग्नल कॉल ड्रॉप्स हो रहे हैं और ये हमने अभी नहीं, पिछले छः महीने साल उससे पहले भी देखा जा रहा था कि अब अब आज की डेट में भी इन दिल्ली ये फैसिलिटी पूरी तरह से अभी सक्सेसफुली डिलीवर नहीं हो रही है।
हम्म हो जाते हैं।
तो जो दूर दूर शहर हैं उनकी तो उस टाइम पे कहीं कहिए कि इलेक्ट्रिसिटी भी कई जगह नहीं है, तो उस बात को देखते हुए थोड़ी चिंता ज़रूर है कि ये कैसे एग्जीक्यूट होगा। सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं, Broadband Connection, अफोर्डेबिलिटी, मोबाइल कितने लोग अफोर्ड कर सकते हैं और कितने लोगों को ये।
बट करने का हमारे देश में शौचालय कम है और मोबाइल यूजर्स ज़्यादा हैं, मोबाइल लोगों के पास हैं, और अगर इससे कनेक्शन होता है, भले ही मुझे एक समय याद है कि जब राजीव गांधी कंप्यूटर लेकर आ रहे थे तो लोगों ने बहुत निंदा की थी, कहा था रोजगार निकल जाएगा लोगों के हाथ का।
जी जी
फिर हमने देखा कि कंप्यूटर्स का क्या असर हुआ, पूरे उसका क्या महत्व था।
जी हम्म
लेकिन अब जिस तरह से अगर सरकार की मंशा भी यही है, अगर मार्केटिंग भी अगर वो कर रही है, लेकिन अगर मंशा सही है तो उस लिहाज से फिर भी क्या कुछ जहन में सवाल उठते हैं कि, कि, कि किसी और एरिया में ज़्यादा ध्यान देना चाहिए था बनस्पत इसके?
Uh, मेरे हिसाब से इसमें लिटरेसी देना पहले बहुत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप इंफ्रास्ट्रक्चर तो प्रोवाइड किसी तरह से आपके पास फंड्स होंगे आप कर ही देंगे, चाहे थोड़े टाइम में करें, लेकिन साथ साथ जो एक साइमल्टेनियस प्रोसेस है लिटरेसी का वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हम जो यूज़र है एंड यूज़र को सशक्त नहीं बनाएंगे कि वो इस चीज़ को समझ सके, आज की डेट में कोई लोकल लैंग्वेजेस हैं उस तक इतना इतनी लिटरेसी होनी चाहिए कि वो लोकल लैंग्वेज में Internet को यूज़ कर पाए, और इस बात की भी उनको पूरी नॉलेज होनी चाहिए कि भाई जो जो चीज़ Internet पे जाके जो खतरे हैं आज की डेट में, जो बच्चों बच्चों के लिए आप अगर आप लिटरेसी फर्स्ट ऑफ ऑल अगर चिल्ड्रन के लिए लेते लेते हैं तब भी बच्चों के लिए जो इतने ऑनलाइन खतरे हैं तो उन उनको उस चीज़ से परिचित कराया जाए कि उनको किस तरह से अपने लिए बचाव भी करना है।
हम्म ठीक है।
नेट का अच्छा प्रयोग है, बहुत से ई लर्निंग प्लेटफॉर्म्स हैं और भी बहुत चीज़ें रहेंगी, वो अच्छा रहेगा।
हम्म हम्म आ, आ, तो आज प्रधानमंत्री ने Digital India की महत्वाकांक्षी योजना सामने रखी है, इसका वाकई में स्वागत किया जाना चाहिए, लेकिन कुछ सवाल हैं जो ज़मीनी हकीकत या ज़मीनी तैयारी पर उठा रहे हैं।
लेकिन।
प्रधानमंत्री ने आज अपने भाषण में कहा कि जो आज की भावी पीढ़ी है वो कहीं डिजिटल डिवाइड में पीछे ना रह जाए। उन्होंने कहा जो बच्चे हैं आजकल के, जो छोटे छोटे बच्चे हैं, वो आपका ऐनक नहीं छूते हैं, आपका फ़ोन सबसे पहले आ, निकालते हैं। आ, अगर हम अब इसमें बच्चों के क्षेत्र की ही बात करें, आ, कुछ समय ले लेते हैं इसके लिए, हमारे साथ खास एक्सपर्ट्स मौजूद हैं।
गोपाल जी, मेरा सवाल आपसे ये था, मैं एक आर्टिकल में पढ़ रही थी कि अमेरिका में जो फेसबुक है तेरह साल से कम उम्र के बच्चों को एक तरह से वर्जित है, कोई ठोस कानून नहीं लेकिन एक तरह से वर्जित है। आ, लेकिन हमारे देश में आठ से तेरह साल के करीब तिहत्तर परसेंट तिहत्तर फीसदी बच्चे Internet पर सक्रिय हैं, सोशल मीडिया पर औसतन साढ़े तीन घंटे गुजारते हैं। आ, बहुत अच्छा है, हमें इसका स्वागत करना चाहिए इस पूरा इनिशिएटिव का, लेकिन आ, क्या इसमें आराम से चलें या इसमें प्रधानमंत्री ये भी कह देते कि कुछ आ, आप अपने आप की तरफ से कुछ संयम बरतें, उस लिहाज से कैसे देख रहे हैं इसे आप?
नहीं देखिए, <clears throat> इस सारे इनिशिएटिव के साथ हमें ध्यान में रखना चाहिए कि साइबर सिक्योरिटी की भी बात की है प्रधानमंत्री जी ने कि स...
मैं आऊंगी उस पर, मैं आऊंगी उस पर आऊंगी जी।
नहीं, और दूसरी बात क्या है कि इसके साथ कई पॉलिसीज है। आप देखें इलेक्ट्रॉनिक डेवलपमेंट फंड की बात है, फिर National Centre for Flexible Internet of Things, बहुत सारे पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स रिलीज किए हैं। ई वाले जो ईमेल पॉलिसी है, Internet एक्सेस की पॉलिसी है, ये सारे पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स के।
मैं E commerce पर भी आऊंगी गोपाल अग्रवाल, किस तरह से हमारे देश में करीब तेरह अरब डॉलर का E commerce होता है, उसमें क्या जमीनी तैयारियां हैं?
नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि जो
हम किसी गांव वाले के हाथ में बोल दें कि बेटा आपके पास तो ये फोन है, आप अपना बिजनेस करिए, लेकिन क्या वो बिजनेस जायज रहेगा, क्या उसका पैसा कहीं डूबेगा तो नहीं, ये बड़ा सवाल है। लेकिन जो बच्चों वाला बात जो आप मैं पूछना चाह रही थी,
नहीं मैं यही कह रहा हूं कि जो
इसमें
मैं मैं आ रही हूँ गोपाल
ये
बहुत इसमें बहुत सारे
जी, कर्णिका बोल रही थी
नहीं ये जो
देखिए
जी।
बहुत सारी पॉलिसीज अनाउंस की है,
ऑनलाइन में बहुत सारे खतरे हैं। जब हम साइबर स्पेस की बात करते हैं, आज की डेट में आप देखेंगे साइबर बुलिंग बहुत ऑन the rise है। अगर आप देखेंगे चाइल्ड पोर्नोग्राफी है, इस तरह के खतरे जो हैं बच्चों के लिए, तो जब तक हम ग्राउंड लेवल पे जाके गाँव में भी उनको सतर्क नहीं करेंगे इन चीज़ों से, तो वो उस चीज़ का इस्तेमाल सही तरीके से कैसे करेंगे और अपना बचाव कैसे करेंगे।
कर्णिका, तो इसके लिए क्या करे सरकार, इसके लिए क्या
नहीं ये तो बिल्कुल हम तो एग्री
मेरे ख्याल से
करे?
करते हैं कि
तो बहुत सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, नेशनल ये एन जी ओज़ होते हैं या और और भी बॉडीज़ हैं जो इसमें वॉलंटियर कर सकती हैं। गांव-गांव जाकर के वो जो एक्सपर्ट्स हैं आप उनकी भी राय लीजिए, किस तरह से उनको एक्सप्लेन किया जाए, क्या कैसे समझाया जाए। एक बेसिक ट्रेनिंग देना मेरे हिसाब से प्री रिक्विजिट है, एक एड ऑन नहीं है।
तो हाँ, जो टी आर ए आई के चीफ ने, जो मिस्टर खुल्लर ने जो सवाल उठाया कंटेंट का, आ, स, तमाम योजना सामने है और अब गोपाल आप जिस तरह से बता रहे थे कितने पॉलिसी इनिशिएटिव्स आज सरकार ने सामने रखे हैं, लेकिन जो कंटेंट है वो सामने नहीं आया।
जी।
आ, उनका ये कहना है कि भाई ये भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट की तरह नहीं है कि इंजीनियर्स और ब्यूरोक्रेट इसको एग्जीक्यूट कर देंगे। उनका ये कहना है किस तरह का कंटेंट होगा उसके लिए एक्सपर्ट पैनल को आप बनाएं और फिर आगे बढ़ें। स्वागत करते हैं इसका जी।
नहीं नहीं देखिए बिल्कुल हम उनकी बात को डिसएग्री कर ही नहीं रहे। कंटेंट तो इंफ्रास्ट्रक्चर के बाद ही आता है सबसे पहली बात, और जो पॉलिसीज है या ग्रुप्स हैं, जो इनिशिएटिव है, रिसर्च डेवलपमेंट फंड्स हैं, ये सारे चीज मिलके ही तो इस चीज को क्रिएट करेंगे। अगर आप कहते हैं ये कंटेंट पे तो कोई डाउट ही नहीं है कि अगर एक्सेस टू the content अनचेक्ड हो गया तो ये टेररिस्ट लोग भी मिसयूज कर सकते हैं, एंटी नेशनल इलीगल एलिमेंट्स भी यूज कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें होंगी। और पोर्नोग्राफी जो आप सारी बातें कर रहे हैं, ये कंसर्न्स तो हैं ही। तो इसलिए आज भी आप Internet के थ्रू या मोबाइल के थ्रू इंटरनेशनल वेबसाइट्स पे जाते हैं तो आपको एक्सेस की रेस्ट्रिक्शंस लगानी पड़ेगी। यह सब through policy initiative, discussions, awareness creation और उसके बाद स्कूल एजुकेशन लेवल तक जाना है। आप देखिए I T में हमारे देश ने इतनी तरक्की क्यों की? हमारे पास एक इंफ्रास्ट्रक्चर था, I T professionals का इंफ्रास्ट्रक्चर था, एक Internet का वो सेटअप था।
बिल्कुल
क्योंकि हमने ऑपोजिशन की बात नहीं सुनी और I T को इंट्रोड्यूस किया इंडिया में।
उसके बाद तो पावर भी चाहिए। कई कहेंगे कि अगर हमारी इलेक्ट्रिसिटी नहीं हुई तो ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर बेकार हो जाएगा। तो पावर जनरेशन की बात है, पावर
नहीं, ये
बिल्कुल, मंशा सही है जो
की भी सब चीजें।
सब चीज़ें बात की हैं।
नहीं वो बात की है जी करने का।
तो केवल यही तो इनिशिएटिव नहीं है।
मेरे ख्याल से ये प्रीरिक्विजिट है कि हम आ, ऐसे है कि अब अभी साइबर लॉ को देखेंगे तो अभी भी काफ़ी चीज़ें रहती हैं इसमें करने की।
आप साइबर लॉ के जो चीफ वो कोर्ट के हैं क्या?
जहाँ तक I T act का सवाल है उसमें भी कई प्रोविजंस, कई रूल मेकिंग नहीं हुई है। कहीं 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 आप देखेंगे अगर बच्चों को लेके आप कहते हैं तो पॉस्को एक्ट के अंदर अभी भी बहुत सारे कोर्ट्स नहीं बने हैं, बहुत सारे ट्राइब्यूनल्स हैं जो अभी नहीं बने हैं, या जो पुलिस ऑफिसर्स ट्रेंड होने चाहिए फॉर चिल्ड्रन सेफ्टी वो भी नहीं है।
हाँ
बिल्कुल
अब lot of things are there. तो ये सब जब हम एज अ प्रोजेक्ट लेते हैं तो हम इस सब को अलग नहीं रख सकते हैं। मेरे हिसाब से ये होलिस्टिकली देखना चाहिए। डिजिटल डिवाइड प्रोग्राम सिर्फ ये ही नहीं है कि हम सब तक ये पहुंचाएं, Internet पहुंचाएं, ये अच्छी बात है और हम इसे welcome करते हैं, लेकिन इसके साथ जो एक स्ट्रैटेजी जो होनी चाहिए कि साइबर लॉ और उसकी इन्फोर्समेंट को टोटली कैसे इन्हांस किया जाए, मेरे हिसाब से वो एक रेलिवेंट क्वेश्चन है।
नहीं, जिस तरह से हम्म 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 ठीक है
नहीं, बिल्कुल हम तो एग्री कर रहे हैं, ये तो कहीं भी ये चीज को डिसएग्रीमेंट की बात ही नहीं है, या बाकी चीजें नहीं होंगी ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म
ये जो सारी रिक्वायरमेंट है they are part of the whole mission. Digital India week है, अगर प्राइवेट सेक्टर आएगा
बट सर उस पे चीजें, उस पे स्ट्रैटेजी सामने नहीं आई।
स्ट्रैटेजी क्या है उसकी, वो
अभी
नहीं,
स्ट्रैटेजी होना जरूरी है।
जो हमेशा से हम सुनते आए हैं वही है।
स्ट्रेटेजी सामने अगर आप पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स को देखेंगे, नेहरू
मैं दूसरा पहलू गोपाल जी लेकर आना चाह रही थी, वो E commerce का मौजूदा बाजार करीब तेरह अरब का है। आप प्रधानमंत्री ने भी कहा कि आपको बैंकिंग के लिए आ, कुछ दिनों में आपके लिए बैंकिंग में प्रीमाइसेस में आपको नहीं जाना होगा, आ, आप सिर्फ सब कुछ अपना मोबाइल पे कर पाएंगे। जो हमारे ग्रामीण भारत के लोग अपना जो व्यापार है वो भी फ़ोन पे कर पाएंगे। लेकिन फिर क्या कुछ उसके लिए आ, सुरक्षा के पहलू मौजूद हैं? क्योंकि मुझे जो मैं आर्टिकल सारे पढ़ रही हूँ उस पर करने का सवाल यही उठाए जा रहे हैं, सुरक्षा नहीं अगर कोई आपको ड्यूप करे।
कई लोगों के पास अभी तक यू I D भी नहीं है। आप ये देखेंगे कि जब हम उनकी कितनी तैयारी में हैं वो लोग, तो ये देखेंगे तो उनको ओ टी पी का मतलब भी नहीं पता होगा।
हम्म
उनको ओ टी पी यूज़ करना है, उनको पासवर्ड किसी से शेयर नहीं करना है, और किस तरह से अपनी सुरक्षा रखनी है, क्या वो फिशिंग को समझ पाएंगे?
हम्म
आज की डेट में Internet पे अगर आप एच डी एफ सी या कोई भी बैंक का नाम रखेंगे तो उसके कहते हैं फेक वेबसाइट्स, दस फेक वेबसाइट्स आपको साथ मिलेंगी, क्या वो इतने सतर्क हैं कि वो कौन सी ओरिजिनल रियल वेबसाइट है उस पर जा पाएँ? तो जब हम Internet की बात कर रहे हैं, मोबाइल आप उनके हाथ में दे देंगे लेकिन उनको ये नॉलेज होनी ज़रूरी है।
और करने का आखिरी की जो सारे सर्वर्स हैं, बड़ी अमेरिकी सब कंपनियां हैं, उनके सारे सर्वर्स बाहर हैं, यहाँ पे है नहीं। हमारी जो सिक्योरिटी, हमारी साइबर, जो हमारी सामरिक चीजें हैं,
बहुत दिक्कत है इससे, बहुत दिक्कत है। जो मैंने इन्फोर्समेंट में देखा है आज की डेट में, जो छः छः महीने साल में कोई केस डिस्पोज ऑफ नहीं हो रहा, जब तक हमारे को, आप मानेंगे नहीं कि डेटा जब हमें चाहिए, जीमेल से चाहिए या किसी भी सर्विस प्रोवाइडर से चाहिए, अगर उनके सर्वर बाहर हैं, जैसे व्हाट्सएप है और भी एप्लीकेशंस हैं, उनसे हमें डेटा नहीं मिलता। और अगर डेटा मिलता है तो वो इतना पुराना हम मतलब केस हो जाता है कि उसमें एविडेंस ही टैम्पर हो जाएगा या कुछ ना कुछ ऐसे प्रॉब्लम होगा।
हम्म
और गाइडलाइन नहीं है अभी भी। गवर्नमेंट के पास पावर है, गवर्नमेंट के पास पावर है, लेकिन गाइडलाइन नहीं है कि कितनी टाइम तक डेटा स्टोर होना ज़रूरी है, I S Ps को कब तक ये स्टोर करना है, वो भी नहीं है।
गाइडलाइन नहीं है, डेटा मिलना मुश्किल है, बड़ी एक बिल्कुल ये एक पूरी क्या हम्म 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 बिल्कुल प्रधानमंत्री ने ये रक्तहीन युद्ध जो कहा है उन्होंने, साइबर सिक्योरिटी पर ध्यान देंगे, लेकिन वाकई में जमीन पर कितना इस पे आगे काम किया गया है।
इस चीजों में।
बहरहाल जो आज योजना सामने रखी गई एक बार फिर से नए तरीके से, उसका देश स्वागत।